चाट समोसे टिक्की चाहे कितनी भी स्वादिष्ट क्यों न बन जाए लेकिन बिना चटनी के इसका स्वाद अधूरा रहता है दोस्तों तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही स्वादिष्ट घर पे बनने वाली अमचूर पाउडर की खट्टी मिठी चटनी र तो इसको गर्म होने देते हैं, जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो उसके बाद एड करूँगी मैं 16 degrees जीरा तो बहुत जादा नहीं लेना है 0.30 तो जब हलका सा ये चटकने लगे तो उसके बाद एड़ करूंगी मैं थोड़ा सा पानी तो पानी लेना है हमको सिर्फ एक ग्लास करीब 300 ml अब इसको अच्छे से हम पका लेंगे जब पानी हमारा गर्म हो जाए तो उसके बाद एड़ करूंगी मैं यहाँ पे अमचूर पाउडर एक कप से थोड़ा कम है ये वन थर्ड कप अब इसको मैं अच्छे से विस्कर से मिक्स कर लूँगी ताकि किसी भी तरह की कोई गुठली लंस वगएरा ना रहे हमारे इस पैटर में तो बहुत ही बढ़िया से मिक्स कर लेंगे अच्छे से बोईल आने देते हैं तो लीजे फ्रेंड्स यहाँ पे अच्छे से बोईल आ गया है देख सकते हैं आप इसके बाद एड़ करूंगी मैं यहाँ पे गुड़ तो 300 ग्राम ले लिया है मैंने यहाँ पे गुड़ क्योंकि हम खटी मिठी चटनी बना रहे हैं इसको मिक्स कर लेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पे हमको पकाना है जब तक की गुड़ अच्छे से पानी में मेल्ट न हो जाए इसको थोड़ा चलाते रहेंगे ऐसे तो चलिए फ्रेंड्स हमारा यहाँ पे गुड़ मेल्ट हो गया है अब यह पढ़िया से पक भी गया है देख सकते हैं तो थोड़ी यह गाड़ी होने लगी है तो अब इसके बाद एड़ करूँगी मैं कुछ मसाले तो चलिए अब डाल देती हूँ मैं यहाँ पे आदा चमच काला नमक आदा चमच से थोड़ा कम सफेद नमक अब इसके बाद एड़ करूँगी मैं आदा चमच काली मिर्च पाउडर एक चमच ले लिया है यहाँ पर soft powder और मैंने थोड़ी सी ले लिया है यहाँ पर लाल मिर्च एक चमच गरम मसाला और इन सभी को बहुत ही अच्छे से mix कर लेंगे लाल मिर्च का मैंने यहाँ पर कम इस्तमाल किया है क्योंकि हमने पहले इसमें काली मिर्च डाली है तो बहुत ज़ादा spicy नहीं बना रहे है अब इसको हम पकने देते हैं करीब 3-4 मिंट तक जैसे जैसे यह पकेगी तो थोड़ी हमारी गाड़ी होने लगेगी ग्रेवी तो जब गाड़ी हो जाए तो इसके बाद एड़ करूँगी मैं एक चम्मच खरबूजे के बीज 3-4 ले लिए हैं मैंने 2 इकटे छुआ रहे यहाँ पे ले लिए हैं मैंने 3-4 काजू इसके बाद हम इन सभी को मिला लेंगे और थोड़ा सा इसको मैं और पकाऊंगी बहुत जादा गाड़ी नहीं करेंगे क्योंकि ठंडा होने के बाद यह काफी ठीक होने लगेगी तो एक दम मीडियम कसिस्टेंसी में हम इसको पकाएंगे तो सिर्फ 2 मिंट तक और पका लेंगे तो लीजे फ्रेंड्स 2 मिंट हो गई हैं और देख सकते हैं आप यह हमारी अमचूर की घटी मिठी चटनी बनके रेडी है तो यह बहुत जादा गाड़ी भी नहीं है बहुत जादा पतली भी नहीं है तो एक दम परफेक्ट है अब कैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और इसको ठंडा होने के बाद आप चाहें तो चाट, पकोड़ी, समोसे, टिक्की, पापड़ी किसी के भी साथ इसको सर्व कर सकते हैं तो चलिए मैं इसको निकाल लेती हूँ आप चाहें तो इसको किसी कंटेनर में टाल के फ्रीज में स्टोड करके एक महिने तक भी रख सकते हैं तो ये आपकी खटी मीठी चटनी बिलकुल भी खराब नहीं होगी एक तम हलवाई के स्टाइल में बनाई हैं तो बहुत ही टेस्टी मजिदार बनके तयार हैं हमारी आप पे अमचूर की खटी मीठी चटनी तो फटा फट सी बनाईए चाट पकोड़े और इंजोई कीजे इस खटी मीठी अमचूर की चटनी का थेंक यू